इमेज टैग को थोड़ा सा और कंटिन्यू करें, क्योंकि लास्ट टाइम पे इमेज पे हम लोगों ने देखा था कि हमारे पास केवल एक फोल्डर होता था और उसी फोल्डर के अंदर हमारी इमेज होती थी, तो हम उसको यूज कर रहे थे। जस्ट लाइक हमारे पास जैसे ये बेसिक प्रैक्टिस में हम लोगों ने कुछ इस तरीके से किया था लास्ट टाइम पे। हमारे पास यहीं पे HTML file भी थी और ये पिक दे के हमारा इसी सेम प्लेस पे लगाया गया था। जैसे अगर हम थोड़ा सा इसको इधर करके देखें तो आप देखोगे ये बेसिक हमारा जो दिया गया है बेसिक प्रैक्टिस, और इसी के बगल में आपका p2.jpg है। डायरेक्ट अगर हम इसको यूज करना चाहेंगे तो इस तरीके से लगेगा। अगर हमें इस इमेज वाले फोल्डर में से अगर हमें निकाल करके इमेज को लगाना है तो हमें ये पाथ देना पड़ेगा। तो इसी तरीके से हमारे पास और भी फोल्डर स्ट्रक्चर को हम फॉलो अप कर सकते हैं। एक तो अभी हम लोगों ने एक एक्सरसाइज और भी हमने दिया था आपको करने के लिए कि आप पोजीशन कैसे सेट करोगे इमेज की। अगर हमारे पास table tag के हेल्प से हम चाहते हैं कि यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे एक इमेज आए और टॉप राइट कॉर्नर पे एक इमेज आए, एक सेंटर में इमेज आए, एक बॉटम कॉर्नर लेफ्ट बॉटम पे आए, एक राइट बॉटम पे आए, तो इसके लिए हमने table tag का यूज करके तीन रो लिया था। फर्स्ट रो में यहाँ पे, फिर सेकंड रो लिया था, फिर ये थर्ड रो में लिया था। फर्स्ट रो के फर्स्ट TD में ये लगाया था और सेकंड TD को ब्लैंक किया था। थर्ड TD में फिर से हमने इमेज लगाया था। सेकंड रो के फर्स्ट TD को हमने ब्लैंक किया, सेकंड रो के सेकंड TD में इमेज लगाया, थर्ड TD में हमने क्या किया, ब्लैंक छोड़ दिया। और थर्ड रो के फर्स्ट TD में सेम जैसे हमने यहाँ पे किया था, और थर्ड रो के सेकंड TD हमारा ब्लैंक रहेगा और यहाँ पे हमने क्या किया, थर्ड रो का थर्ड TD में इमेज दिया। और टेबल का हमने बॉर्डर नहीं दिया है और टेबल को हमने विड्थ क्या किया, 100% कर दिया।
हम्म।
ठीक है, तो हम इस तरीके से हमने क्या किया था, इसको भी टेबल के थ्रू अरेंज किया था।
टेबल का विड्थ 100%।
100% दे सकते हो, 50% दे सकते हो, जैसे भी टेबल के अगर आप विड्थ नहीं दोगे तो आप इमेज की हाइट विड्थ के अकॉर्डिंग वो ऑटोमेटिक सेट हो जाता है।
उसमें तो कुछ नहीं दिया हमने टेबल।
ठीक है, तो ऐसे भी हम काम कर सकते हैं, ऐसे भी, बट और भी तरीका होता है हमारे पास फोल्डर में। जैसे बहुत सारे फोल्डर्स हम बना करके इमेजेस को रख सकते हैं। जैसे कुछ इस तरीके से भी फोल्डर स्ट्रक्चर होता है। देखिए, जैसे मान लो हमारे पास एक ब्लैक वाला जो है हमारा ये एक बड़ा वाला फोल्डर है। ठीक है, इस फोल्डर के अंदर हमने एक इमेज रखी है और एक फोल्डर फर्दर अगेन रखा है प्रैक्टिस नाम से।
हम्म।
TEKHUB folder के अंदर एक हमने abc.jpg image रखी है, फिर एक प्रैक्टिस फोल्डर रखा है। इस प्रैक्टिस फोल्डर के अंदर फिर से एक और sub folder है जिसको हम इमेज फोल्डर बोल रहे हैं, और इस इमेज फोल्डर के पैरेलल में हमने एक HTML file रखी है और इसी इमेज फोल्डर के पैरेलल में हमने एक इमेज रखी है, और अगेन हमने इस इमेज फोल्डर के अंदर भी एक हमने इमेज रखी है।
इमेज रखिए, इमेज
तो ये चीज़ें हमारा क्या फोल्डर स्ट्रक्चर। पहले तो हम इस फोल्डर स्ट्रक्चर को थोड़ा सा डिज़ाइन करने का प्रयास करेंगे कि कैसे हम बनाएंगे, फिर इसके बाद इस HTML file में हम लोग देखेंगे कि हम जो इस tekhub वाले फोल्डर में जो इमेज है उसको कैसे हम यहाँ पे लिंक करेंगे, और इस फोल्डर के अंदर इमेज फोल्डर के अंदर हमारी जो इमेज है उसको कैसे हम यहाँ पे index.html में लगाएंगे। और ऑल्सो इसके पैरेलल में तो हमने देख लिया था, क्योंकि अगर आपको याद हो तो हमने क्या किया था, इसी index.html के पैरेलल में हमने एक इमेज को लगाया था यहाँ पे बेसिक प्रैक्टिस के अंदर, क्योंकि ये दोनों क्या थे, पैरेलल में थे। तो हम यहाँ पे एक फोल्डर स्ट्रक्चर बनाते हैं आपके सामने। एक यहाँ पे हमने एक नया फोल्डर बना लिया। इस नए फोल्डर का नाम मैं रख दे रहा हूँ tekhub। इस tekhub folder के अंदर एक इमेज रखनी थी हमें, तो इमेज को हमने यहाँ पे रख दिया, यहाँ से ले लिया, पिक करके है तो मैंने पिक वाली इमेज ले लिया और इसमें हमने ये इमेज डाल दिया। इसका नाम क्या रखना था, ABC रख दिया। और इसी के अंदर हमें एक और इमेज फोल्डर बनाना है, प्रैक्टिस नाम का फोल्डर। प्रैक्टिस नाम का फोल्डर हमने बना दिया, प्रैक्टिस नाम का फोल्डर बना लिया। इस प्रैक्टिस फोल्डर के अंदर हमने क्या किया, एक और फोल्डर बनाया इमेज नाम का, इमेज नाम का। इस इमेज के अंदर एक और हमें इमेज रखना है और एक index.html file बनानी है और pqr.image, दो इमेज बनानी है, तो हम दो इमेजेस और ले लेते हैं यहाँ से। कुछ गैलरी में से, माई पिक्चर्स में से, यहाँ से कुछ है इमेजेस मैं ले ले रहा हूँ। इसमें मैंने tekhub के अंदर प्रैक्टिस के अंदर एक इमेज रखनी थी, तो मैं यहाँ पे एक इमेज रख दे रहा हूँ। इस इमेज का नाम मैं pqr.jpg दे दे रहा हूँ, ठीक है।
PQR JPG। और इस क्लासरूम वाले का हमने क्या किया था, XYZ रखा था ना, XYZ। तो XYZ हमारा किसके अंदर है, इमेज फोल्डर के अंदर। अब यहाँ पे मैं HTML file बनाना रह गया, तो हम HTML वाली फाइल भी बना लेते हैं। फाइल में जा कर के हम सेव एज कर लेते हैं, एक HTML की फाइल बनाते हैं। TEKHUB के अंदर जाएंगे, प्रैक्टिस के अंदर जाएंगे, यहीं पे हमें बनाना था, क्या नाम रखना था, index.html। इसको मैंने सेव कर दिया। अब यहाँ पे हमने क्या किया, अब इसी को हमें लिंक करना है इमेजेस को, तो देखते हैं कैसे लगाएंगे। नीचे का मैं सारा कोड हटा दे रहा हूँ, ठीक है। केवल इमेज को हम यहाँ पे लगाएंगे। आइए देखते हैं इमेज कैसे लगेगी। एक तो इमेज फोल्डर के अंदर अगर हमें जाना है तो हमारे पास एक ऐसा तरीका था कुछ इस तरीके से। तो इमेज फोल्डर के अंदर हमारे पास XYZ है, तो हम यहाँ पे दे देंगे XYZ, ठीक है। इसी को हम एक और तरीके से भी दे सकते हैं। ये हमारा, मैं यहीं पे हेडिंग दे दे रहा हूँ, ये हमारा क्या है, H3 दे दिया हेडिंग। H3 में मैंने लिख दिया समझने के लिए यहाँ पे कि ये जो इमेज हमारी दी गई है, image pick from image folder, ठीक है। और इसी को हम एक और तरीके से भी लिख सकते हैं, यहाँ पे हम इसको हटा भी सकते हैं, डॉट डॉट। आप ऐसे लिखिए ऐसे लिखिए, दोनों बातें सेम चीज़ें हैं, ठीक है।
हम्म।
और यहाँ पे हमारे पास अगर हम वापस जाएं, अगर हमें डायरेक्ट इंडेक्स वाले में PQR को लगाना है तो हमें ये यहाँ पे पाथ देने की ज़रूरत नहीं है, सीधे डायरेक्ट हम इमेज का नाम डाल देंगे PQR।
हाँ, ये ऐसे नॉर्मली करता है।
हाँ, और ऐसे अगर हम चाहें तो यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं।
हम्म।
इसका मतलब होता है करंट फोल्डर। ये इंडिकेट क्या करता है, करंट फोल्डर। तो ये करंट फोल्डर में क्या करेगा, इमेज फोल्डर को सर्च करेगा, फिर उस इमेज फोल्डर के अंदर ये इमेज को सर्च करेगा। ये डॉट और फॉरवर्ड स्लैश क्या करता है,
नॉर्मली हम ऐसे नहीं कर सकते।
आप ऐसे भी कर सकते हो।
हम्म।
बट अगर मान लो अभी हमें tekhub वाले फोल्डर में से अगर कोई इमेज लगानी है, tekhub वाले, अगर हमें tekhub वाले फोल्डर में से इमेज लगानी है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फिर हमें दिक्कत हो जाएगी अगर हम इस तरीके से केवल डायरेक्ट यूज करना जानते हैं तो हमें ये वाला भी तरीका पता होना चाहिए।
हम्म।
जैसे अगर मान लीजिए हमें दो बार डॉट लगाते हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारा करंट वाला फोल्डर है, प्रैक्टिस वाला फोल्डर, ये एक डॉट और अगर हमने बढ़ा दिया तो ये करंट वाले फोल्डर में ना जा करके यहाँ पे आके ढूंढेगा।
हम्म। हम्म।
करंट वाले फोल्डर में ना जा करके ये tekhub वाले फोल्डर में जा करके ढूंढेगा।
हम्म।
तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, ABC। क्या मिलेगा, ABC।
ABC।
तो आप इसको अब यहाँ पे हम ये डॉट नहीं हटा सकते। जैसे इसमें हमारे पास ऑप्शन था कि आप लगाओ या न लगाओ, बट इस केस में आपको लगाना ही पड़ेगा क्योंकि आप पेरेंट वाले फोल्डर में से निकालना चाहते हो, जिसको root folder आप बोलते हो, जहाँ से हमारा शुरू हुआ था। तो हमारा यहाँ पे देखोगे तो tekhub हमारा root folder था, तो tekhub वाले फोल्डर में से ये वाली इमेज पकड़ना है, कहाँ से, इस जगह से।
हम्म।
तो आप पीछे जाना है, बैक जाना है, तो आपको डबल डॉट लगाना पड़ेगा, और आप करंट फोल्डर की बात करोगे तो सिंगल डॉट लगाना पड़ेगा। तो सिंगल करंट फोल्डर के लिए आप डॉट लगाओ या ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
डबल डॉट में स्पेस होना जरूरी है।
नहीं, स्पेस यहाँ पे नहीं दिया गया है, आप देखो कोई स्पेस नहीं है, आप ये कंटिन्यू है, इसमें कोई स्पेस नहीं है, ठीक है। तो अगर हम ये डॉट लगाना नहीं सीखेंगे तो थोड़ा सा बाद में फ्यूचर के लिए प्रॉब्लम होती है। और कभी कभी कुछ लोग ऐसे भी कर देते हैं, जैसे हमें इमेज लगानी है तो वो क्या करते हैं कि डायरेक्ट ऐसे, जैसे उनको desktop से लगाना है तो वो क्या करेंगे कि अगर उनके पास desktop पे कोई इमेज है, जैसे मेन्यू 1 है ना, तो ये मेन्यू 1 हमारे पास या स्टेटस मेन्यू 1 है, इसी की प्रॉपर्टी देख लेते हैं कौन सी इमेज है, JPG ये भी है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे हमने फाइल का नाम कॉपी कर लिया, या फिर इसका जो पाथ है ना ये पूरा उठाना पड़ेगा हमें, यहाँ पे हमें ये पूरा पाथ हमें देना पड़ेगा ऐसे, यहाँ पे हमें पूरा पाथ देना पड़ेगा menu1.jpg। अगर हम ऐसे पाथ देंगे तो बाद में दिक्कत क्या होगी, जैसे मान लो अगर हमें इसको किसी दूसरे कंप्यूटर में ले जा करके चलाना है तो वहाँ desktop पे ये इमेज नहीं मिलेगी तो ये क्या करेगा, एरर दे देगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर हमें दूसरे desktop में अगर हमें ले जाना है और अगर हमने उसी फोल्डर के अंदर इमेज रखी है तो जब भी ले जाएंगे तो हम पूरा फोल्डर लेके जाएंगे, तो उस केस में हमारा एरर नहीं देगा।
हम्म।
तो ये किसी दूसरे कंप्यूटर का मतलब ये है कि कभी हम सर्वर पे भी ले जाते हैं तब पर भी वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। इसलिए हमारा बेस्ट प्रैक्टिस होना चाहिए कि जो भी इमेज हमें लगानी है अपने फोल्डर के अंदर ही, हमें प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर ही रखनी होती है इमेज को, ठीक है। अब इसका अगर हम आउटपुट देखेंगे तो ये हमारा सही सही प्रॉपर काम करेगा। अगर जिसका एक्सटेंशन गड़बड़ रहेगा वो उसे काम नहीं करेगा। देखिए ये काम नहीं कर रहा है, ये काम नहीं कर रहा है, ये आपका देखिए desktop वाला काम कर रहा है, अगर आप देखोगे तो desktop पे जो हमारी इमेज थी ये थी हमारी desktop पे इमेज, देख रहे हो ना, ये मेन्यू वाला। तो ये हमारा desktop पे देखोगे तो यह देखिए मेन्यू वाला हमारा ये काम कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे ये वाला भी काम कर रहा है, इसमें ये दो इमेजेस काम नहीं कर रही। ये कौन कौन सी इमेजेस काम नहीं कर रही इसको हम चेक कर लेते हैं। दो इमेजेस ऊपर वाली काम कर रही हैं, ये दो इमेजेस यहाँ पे काम नहीं कर रही है क्योंकि यहाँ पे pqr.jpg हमने लिखा है। इसको ज़रा हम चेक करते हैं, pqr.image हमारी जो है कहाँ पे है, pqr. ये देखिए PNG image है, तो हमें इसका एक्सटेंशन भी देखना पड़ेगा। प्रॉपर्टी में जा करके इसका एक्सटेंशन चेक कर लेना, JPG है कि PNG है, तो उससे भी आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है।
PNG है।
तो यहाँ पे हमने PNG नहीं लगाया है तो आप PNG लगा देना। इमेज का टाइप आप चेक कर लेना किस टाइप की इमेज है। बाकी आप 100% लगाना चाहते हो, 50% लगाना चाहते हो, ये इसकी विड्थ वगैरह हाइट वगैरह आप कैसे आप सेट करना चाहते हो वो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। इसको सेव करके फिर से आप रन करोगे तो आप देखोगे ये जो दो इमेजेस नहीं आ रही थी ये फिर आने लगेगी। ये PNG images थी, ठीक है।